हेलो दोस्तों, Drishti IAS के InFocus प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। पिछले कुछ दिनों अर्थव्यवस्था को लेकर के कई सारी चर्चाएँ देखने को मिल रही हैं और कई सारी रिपोर्ट्स प्रकाशित हुई हैं। कुछ ऐसी ही रिपोर्ट है जो भारत के लिए भी कुछ अनुमान बताती हैं, आने वाले दशक में भारत के लिए किस तरह की चुनौतियाँ हो सकती हैं और किस तरह की संभावनाएँ हो सकती हैं, इसका जिक्र करती हैं। आज के इस डिस्कशन पर हम एक ऐसे ही विषय पर बात करेंगे, खासतौर से कुछ रिपोर्ट्स का जिक्र करते हुए उन अनुमानों को देखेंगे जो भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए लगाए गए हैं। इन अनुमानों को समझना हमारे लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि अनुमान के अंतर्गत कुछ कारक निकल करके आते हैं जो भारत की आर्थिक गतिविधियों की ओर इशारा करती हैं। क्योंकि हम उन गतिविधियों को जब देखेंगे, समझेंगे तो हमें पता चलेगा कि अच्छा, इन उपायों को अपना करके भारत की ग्रोथ का अनुमान लगाया जा रहा है। अगर इससे जुड़े हुए कुछ प्रश्न बनते हैं तो उनका उत्तर देने की भी स्थिति में हम आ पाएँगे। तो आज का जो टॉपिक है वह है अगले दशक में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कैसे बनेगा भारत। तो एक सवाल ये इसलिए भी है कि कैसे बनेगा और ऐसा अनुमान लगाया क्यों जा रहा है, क्योंकि इस समय अगर हम वैश्विक स्थितियों को देखें तो हमें हर जगह लगभग मंदी जैसी स्थितियाँ दिख रही हैं, आर्थिक विकास में गिरावट देखने को मिल रही है और भी तरह-तरह की स्थितियाँ। ऐसे में भारत को लेकर के ऐसा अनुमान क्यों लगाया गया, इस पर बात करेंगे। जो न्यूज आई है वह इंडियन एक्सप्रेस से ली गई है। इसमें कहा गया है why the world is bullish about the Indian economy. यहाँ पर एक शब्द दिया हुआ है bullish. यहाँ पर bullish का जो मतलब है इसको आप इस तरह से समझ सकते हैं जैसे शेयर मार्केट में दो टर्म्स का इस्तेमाल किया जाता है, एक बुल दूसरे बियर, यानी एक तेजड़िए हिंदी में कहते हैं, दूसरे हैं मंदड़िए। यानी एक ऐसे व्यक्ति, एक ऐसा समूह जो यह अनुमान लगा रहा है कि आने वाले समय में जो संभावनाएँ हैं वो बाजार में तेजी की ओर है, वह सकारात्मक पहलुओं को देख रहा है और उसका अनुमान सकारात्मक है, उन्हें बुल की कैटेगरी में, कैटेगरी में रखा जाता है। तो यहाँ पर ही bullish शब्द का इस्तेमाल है। वहीं अगर एक ऐसा समूह है जो बाजार में मंदी आने की ओर एक तरीके से देख रहा है, संभावनाओं को देख रहा है, इस तरफ रुझान है उसका कि जैसे ही मंदी आने की संभावना बन रही है तेजी से उनके शेयर्स को बेचना शुरू कर दिया है, तो एक पूरा माहौल क्रिएट होता है जिसको बियर कहा जाता है या एक तरह से उनको मंदड़िए कहा जाता है। तो यहाँ पर bullish शब्द का इस्तेमाल है, यानी कि निवेशक जो है भारत की अर्थव्यवस्था के लिए अच्छी संभावनाओं को देख रहे हैं, तेजी आने की संभावनाओं को देख रहे हैं। तो बात करेंगे पिछली स्थितियाँ किस तरह से आज तक हम जोड़ सकते हैं, खासतौर से 2008 की आर्थिक मंदी के बाद से भारत के विकास का अनुमान किस तरह से लगाया गया है। यहीं पर एक रिपोर्ट आई है Morgan Stanley की और इस रिपोर्ट में बहुत सारे पॉइंट्स उन्होंने बताए हैं। Morgan Stanley एक फाइनेंशियल कंपनी है, फाइनेंशियल सपोर्ट देने वाली, उससे जुड़ी हुई कई सारी जानकारियाँ देने वाली, रिसर्च करने वाली, तो उसने कुछ अनुमान भारत के लिए भी बताए हैं। कारक कौन-कौन से बताए हैं कि अगर अनुमान वृद्धि का है तो कैसे होगी, ठीक। कुछ जोखिमों की भी चर्चा की गई है कि क्या-क्या चीजों पर हमें ध्यान देना है जिसकी वजह से जो आर्थिक विकास की एक अनुमान लगाया गया है वह हम हासिल ना कर पाए। निष्कर्ष देखेंगे और एक प्रश्न देखेंगे जो कि मेंस के स्तर पर लिखने का आप अभ्यास कर सकते हैं। जीएस पेपर थ्री के अंतर्गत विषय जुड़ेगा आर्थिक विकास के अंतर्गत, खास तौर से इसमें वैश्विक डायमेंशन भी कई सारे कवर होंगे। तो हम शुरुआत करते हैं पिछली स्थितियों से, जहां पर 2008 का वैश्विक वित्तीय संकट, पूरा विश्व इससे जूझ रहा था। काफी सारे बड़े स्तर पर जो स्थितियां थी वो खराब होती जा रही थी। तो वहीं पर भारत की विकास की दर पर भी इसका नकारात्मक प्रभाव देखने को मिल रहा था। भारत की भी विकास दर इससे ठीक-ठाक प्रभावित हुई और विश्व की तो हुई ही, प्रमुख रूप से अमेरिका में सबसे नकारात्मक स्थितियां देखने को मिली। लेकिन 2011-12 के बाद से भारत में एक और चैलेंज देखने को मिला, वह था ट्विन बैलेंस शीट की समस्या। ट्विन बैलेंस शीट का मतलब क्या हुआ, एक तरफ जहां बैंकों का एनपीए बढ़ रहा है, वहीं दूसरी ओर जो बिजनेस हैं, जो कॉरपोरेट्स हैं, उनको अलग से ओवर लेवरेज्ड हैं, वो अलग से उनको सुविधाएं दी जा रही हैं, उनके लिए ऐसी व्यवस्थाएं बनाई गई हैं कि उन पर जो उनके ऋण हैं उनको चुकाने का बहुत ज़्यादा दबाव ना बने। तो यहाँ पर जो स्थितियां दोनों स्तर पर बनेंगी, दोनों ही स्तर पर खराब बनेंगी, क्योंकि बैंकों का जो Non-Performing Assets हैं, जो उनके दिए हुए ऋण हैं, उनकी वापसी नहीं हो रही। दूसरा, जो कंपनियां हैं जिन पर कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए, उनको अतिरिक्त छूट मिली हुई है। तो ये समस्या 2011-12 के बाद से देखने को मिल रही थी। और 2017 में एक और समस्या देखने को मिली जब एनबीएफसीज और रियल एस्टेट सेक्टर में भी वीकनेस आने लगी, कमजोरी आने लगी, इस क्षेत्र की भी स्थितियां अच्छी नहीं रह गईं। ओवरऑल हम कह सकते हैं कि काफी सारी स्थितियां खराब होती रहीं। उसके बाद कोविड का दौर आने वाला था, लेकिन कोविड के दौर से पहले ही जो हमें देखने को मिला, वहां पता चला कि भारत की आर्थिक विकास दर चार फीसद से कम तक होती जा रही है। दूसरा, जो बेरोजगारी है वो उच्च स्तर पर पहुंच गई है। जो कंजम्पशन है, जो उपभोग है पूरे अर्थव्यवस्था के अंतर्गत, वो उसका स्तर भी गिरता जा रहा है, गरीबी बढ़ रही है। और अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जैसी बात करें, कंस्ट्रक्शन की बात करें, तो वहां पर भी जो नौकरियां हैं 2016 की तुलना में लगभग आधी रह गई हैं, जो नौकरियां हैं उनमें गिरावट आई है। फिर कोविड नाइन्टीन का दौर आता है, महामारी का, लगभग 2020 के साल की बात कर सकते हैं, और जो महंगाई थी वो और ज़्यादा बढ़ जाती है, उच्च मुद्रा स्फीति हमें देखने को मिलती है। उसके बाद रूस यूक्रेन का संकट, रूस यूक्रेन का युद्ध भी, जिसकी वजह से वैश्विक स्तर पर जो मुद्रास्फीति है या महंगाई है वह भी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और कई सारे देशों में मंदी, मंदी जैसी स्थितियां बन रही हैं। लेकिन जब ये सभी स्थितियां बन रही हैं तो भारत के लिए किस तरह के अनुमान लगाए जा रहे हैं ये हमें समझना है। कुछ समय पहले तक Nomura Research जैसी संस्थाओं ने अनुमान लगाया था कि 2023 में लगभग चार दशमलव सात फीसद की ही विकास दर भारत हासिल करेगा और अगर भारत नौ फीसद तक भी हासिल करता है उसके बावजूद भारत में बेरोजगारी जैसी स्थितियाँ बनी रहेंगी और लोगों के पास जॉब्स नहीं होंगी, ये एक अनुमान है। लेकिन वर्तमान समय में एक अनुमान ये देखने को मिल रहा है कि जो भारत है वह वैश्विक स्तर पर निवेशकों की पसंद बनता हुआ जा रहा है। क्यों बन रहा है? क्योंकि दुनिया भर में जो आर्थिक स्थितियाँ हैं उनकी संभावनाओं में कमी दिख रही है। वैश्विक स्तर पर यह अनुमान लगाया जा रहा है कि भारत में जो श्रम है, भारत की जो स्थितियाँ हैं, कहीं ज़्यादा बेहतर तरीके से इस्तेमाल की जा सकती हैं। और कई उन्नत अर्थव्यवस्थाओं को अगर आप देखेंगे, जैसे US की है, UK की है, वहाँ पर भी मंदी या फिर गिरावट के दौर हमें देखने को मिल रहे हैं। जो आर्थिक विकास दर है बहुत धीमी है। तो अब एक जो रिपोर्ट है जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं, Morgan Stanley की हालिया रिपोर्ट बताती है। इस रिपोर्ट का जो शीर्षक है वह है why this is India's decade, यानी यह भारत का दशक क्यों होने वाला है। एक बहुत अच्छी रिपोर्ट है, बहुत जरूरी बातें इन्होंने कही हैं। तो ये कहते हैं कि भारत आने वाले दशक में तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने के लिए तैयार है। ठीक, इस अनुमान के पीछे चार प्रमुख कारक इन्होंने बताए हैं। पहला है जो रुझान बताता है जनसांख्यिकी, क्योंकि भारत की जनसंख्या 2023 तक अनुमान लगाया गया है कि विश्व में चीन को पीछे छोड़ देगी और भारत में युवाओं की जनसंख्या बहुत ज्यादा है, ऐसा कहा गया है। दूसरा, भारत में जो डिजिटलीकरण है उसको बढ़ावा दिया जा रहा है और बहुत सही तरीके से एक स्ट्रेटेजिक रूप से डिजिटलीकरण को बढ़ा रहे हैं और अर्थव्यवस्था को उससे जोड़ रहे हैं। तीसरा है Decarbonization, यानी अर्थव्यवस्था से कार्बन की स्थितियों को कम करना। कई सारे जो उपकरण हो सकते हैं, कई सारी प्रक्रियाएँ हो सकती हैं जो कार्बन उत्सर्जन के जरिए वैश्विक स्तर पर ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को बढ़ाती है, उसको कम कर रहे हैं। और उसके बाद है Deglobalization, यानी वैश्वीकरण की स्थितियों का विपरीत कह सकते हैं कि जहाँ पर वैश्वीकरण में लोग एक दूसरे से जुड़ रहे थे, अर्थव्यवस्थाएँ एक दूसरे से जुड़ रही थी, वहीं पर अब Deglobalization जैसी स्थितियाँ हमें देखने को मिल रही हैं। ये कहते हैं कि भारत की GDP 2031 तक लगभग 7.5 ट्रिलियन से अधिक हो सकती है, ऐसी संभावना है। और ये अगर वर्तमान से देखें तो मौजूदा स्तर से लगभग दो गुने, दो गुने से भी ज़्यादा हो जाएगा। इसके अलावा दुनिया की तीसरी अर्थव्यवस्था भारत तभी बन पाएगा जब ये स्थितियाँ बनेंगी। भारत की प्रति व्यक्ति आय के बारे में भी अनुमान है, ये है 2031 में 2278 डॉलर से बढ़कर के ये 5242 डॉलर तक पहुँच जाएगा। ऐसे में जो कंजम्पशन है, जो उपभोग है, जो उपभोक्ता है, उनका खर्च है, उसमें भी बढ़ोतरी होगी। लोग सामान खरीदने के लिए ज़्यादा खर्च कर सकेंगे क्योंकि उनके पास पैसा होगा और परचेजिंग पावर कह सकते हैं कि ज़्यादा होगी। ठीक, इस चार्ट में आपको दिखाई देगा कि 2021 और 2031 में कितना अनुमान ये लगाते हैं कि जो खर्च की बात है, अगर US डॉलर में खर्च देखें तो पैंतीस हजार US डॉलर खर्च करने वाले जो वर्तमान में दो फीसद लोग हैं, वो आने वाले समय में लगभग सात फीसद तक बढ़ जाएँगे। हालाँकि इस चार्ट में अलग-अलग स्तर पर दर्शाया गया है। वो संख्या जो कम खर्च कर सकती है, लगभग शून्य से पाँच हजार डॉलर के आसपास जो हैं जिनकी इनकम, वहाँ पर उनकी संख्या में आप देखेंगे गिरावट आएगी और उसके ऊपर जो दस हजार से पैंतीस हजार वाले हैं उनकी संख्या में वृद्धि हो जाएगी और ये एक बड़ा ग्रुप बन करके उभरेगा। कुछ अनुमान है, जानना जरूरी भी है। इसके अलावा जो प्रमुख कारक उन्होंने बताए हैं, तीन मुख्य कारक और बताए हैं। पहला है Off-shoring. Off-shoring का मतलब हुआ कि कोविड नाइन्टीन के बाद से जहाँ पर उस समय वर्क फ्रॉम होम चल रहे थे, अब एक संकल्पना लाई गई है work from home, work from India. कई सारे जो निवेशक हैं, कंपनीज के सीईओ हैं, वह इस तरफ देख रहे हैं कि भारत में क्यों ना निवेश कर दिया जाए, यानी कि भारत से उन कामों को शुरू कर लिया जाए जो वो अपनी कंपनी के जरिए करवाना चाह रहे हैं। यहाँ पर दो शब्दों का जिक्र आएगा, एक है Off-shoring और दूसरा है आउटसोर्सिंग। इन दोनों शब्दों में लगभग लगभग समानता भी है और कुछ थोड़ा सा अंतर भी है। जहाँ Off-shoring की बात आप ऐसे समझ सकते हैं कि एक बड़े स्तर पर एक कंपनी जो किसी एक देश में मौजूद है, वह अपने प्रमुख बिजनेसेस को चलाने के लिए, अपनी कुछ छोटी सब्सिडरीज कंपनी को चलाने के लिए या कुछ और सहायता लेने के लिए कुछ अन्य देशों में, ऐसे देशों में जहाँ पर सुविधाएँ ज़्यादा बेहतर हैं, श्रम सस्ता है और स्थितियाँ ऐसी बन सकती हैं कि उनका कार्य और सस्ते में और कुशल तरीके से हो जाएगा, तो अपनी छोटी कंपनियों को, अपने छोटे व्यवसायों को, बिजनेसेस को वहां भेजते हैं। अगर आप यहाँ देखेंगे आउटसोर्सिंग, ये भी कुछ ऐसा ही है जहाँ पर कोई एक कंपनी अपने कुछ कार्यों को कुछ और कंपनीज को किसी और देश में मौजूद दे सकती है। तो इनमें थोड़ा सा जो अंतर है इसकी मात्रा का है, उस बिजनेस मॉडल का है, जहाँ पर आउटसोर्सिंग में कह सकते हैं कि कुछ कामों का वितरण हो सकता है अलग-अलग स्तर पर जो बहुत प्रमुख नहीं है। वहीं Off-shoring इसका बड़ा रूप है जहाँ पर कुछ बड़े व्यापारों को भी वो ट्रांसफर कर सकते हैं, मतलब बिल्कुल उनकी प्रमुख कंपनी ना होकर के उनके जो कुछ छोटे बाजार हो सकते हैं उसको वो कवर करते हैं। ठीक, तो ये एक छोटा अंतर है जिसको आपको जानना चाहिए। तो वही work from home and work from India की बात है। विश्व स्तर पर जो श्रम बाजार है वो और टाइट होता जा रहा है, श्रमिक उपलब्ध है नहीं, तो ये एक समस्या ऐसी है। तो अगला है डिस्ट्रीब्यूटेड डिलीवरी मॉडल और उसके बाद भारत में आउटसोर्सिंग में तेजी। और अगर हम महामारी की बात करें कोविड नाइन्टीन की, तो उसके दो वर्षों के दौरान भी इसमें और ज़्यादा वृद्धि हुई है और भारत में इस तरह का जो उद्योग में कार्यरत लोग हैं उनकी संख्या चार दशमलव तीन मिलियन से बढ़ी है और ये कितनी हो गई है, पाँच दशमलव एक मिलियन। यानी ये कह सकते हैं कि जो Off-shoring है उसमें वृद्धि हो रही है और जो निवेशक है वो भारत की ओर आकर्षित हो रहे हैं। वैश्विक सेवाओं के व्यापार को देखेंगे तो देश की हिस्सेदारी साठ आधार अंक बढ़कर चार दशमलव तीन फीसद हो गई है और आने वाले दशक में देश के बाहर नौकरियों के लिए भारत में कार्यरत लोगों की संख्या 11 मिलियन से अधिक होने की संभावना है। इसी तरह जो आउटसोर्सिंग पर वैश्विक खर्च है, इसमें भी वृद्धि हो रही है, जो कि प्रतिवर्ष 180 बिलियन डॉलर से बढ़कर के 2030 तक लगभग 500 बिलियन डॉलर तक पहुँच सकता है, ऐसी संभावना जताई गई है। तो यहाँ पर जो पॉइंट्स हैं वो ये क्लियर इशारा कर रहे हैं इनके मुताबिक कि भारत में निवेश आ सकता है और भारत की जो Economy है वह बढ़ सकती है। अगला इसमें जो पॉइंट है वह है डिजिटल विशेषज्ञता, यानी अर्थव्यवस्था के डिजिटलीकरण के लिए भारत एक विशिष्ट मॉडल का इस्तेमाल कर रहा है, जिसे में इंडिया स्टैक का सपोर्ट है। छोटे स्तर पर जो कई सारे ट्रांजैक्शन है उसका इस्तेमाल किया जा रहा है, मतलब जनसंख्या बहुत बड़ी है और ट्रांजैक्शन कई सारे हैं लेकिन छोटे हैं, इसका लाभ भारतीय अर्थव्यवस्था को मिलेगा और ये प्रीपेड से पोस्टपेड की ओर बदल जाएगी। यानी प्रीपेड का मतलब हुआ पहले भुगतान करने के बाद चीज़ मिलती है हमें, और वहीं पर अब पे लेटर जैसी सुविधाएँ हमें मिलने लगेंगी जहाँ पर हम भुगतान बाद में कर सकेंगे, एक भरोसा बढ़ेगा बाजार के अंदर। अगला है ऊर्जा संक्रमण, यानी भारत में ऊर्जा खपत और ऊर्जा के स्रोत दोनों के ही पैटर्न में बदलाव हो रहा है। क्योंकि इस वक्त भारत में सीधे-सीधे हम जीवाश्म ईंधन के जो स्रोत है उनका इस्तेमाल करना सीधे तौर पर बंद नहीं कर सकते। ऐसे में जो ट्रांजिशन है उसकी आवश्यकता बढ़ रही है और हम नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोतों को और ज़्यादा अपनाने की दिशा में कार्य कर रहे हैं। तो ये कुछ तीन प्रमुख कारक हैं जो उन्होंने बताए हैं। अब कुछ जोखिम भी है जिन पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जो अनुमान है अगर हम जोखिमों पर ध्यान नहीं देंगे तो हम उन अनुमानों को हासिल नहीं कर पाएँगे। यानी अगर लंबे समय तक वैश्विक मंदी या सुस्त विकास होता रहता है तो इस जो अनुमान लगाए गए हैं उनमें कमी आ सकती है। इसके अलावा अगर राजनीतिक विकास, भू राजनीतिक विकास प्रतिकूल होता है, वैश्विक स्तर पर स्थितियाँ रूस, यूक्रेन या फिर कुछ अन्य इसी तरह के समीकरणों पर बनती है, उसका भी प्रभाव पड़ेगा वैश्विक स्तर पर। वहां पर जो भारत के लिए एस्टिमेट हैं वो कम हो सकते हैं। इसके अलावा जो घरेलू राजनीति है भारत के अंतर्गत और जो नीतियां हैं, अगर उनमें कोई खामियाँ आती हैं तो विकास में कमी आएगी, क्योंकि घरेलू स्तर पर राजनीति का स्टेबल होना और उनके द्वारा बनाई गई नीतियां निवेशकों के अनुरूप होना, व्यापार के अनुकूल होना बहुत आवश्यक है। ऐसे में अगर ये माहौल बना रहता है तो ठीक है, लेकिन अगर किसी भी तरह की नीतिगत कोई कमी होती है, कोई खामी आती है, कोई गलती होती है तो ये कम हो जाएगा। इसके अलावा कुशल श्रम, स्किल्ड लेबर की बात आती है, मतलब अगर हमारे पास जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, खासकर युवाओं की जनसंख्या अगर ज़्यादा है, लेकिन वो कुशल नहीं है, उनको वो स्किल ही नहीं आती जो दूसरे देश से आने वाला या दूसरे देश से निवेश करने वाले व्यक्ति को चाहिए। आपको रोजगार तो मिल जाएगा देश में, लेकिन वो रोजगार उन्हीं को मिलेगा जो उस काम को करने के योग्य होंगे। तो अगर इसकी कमी देखी जाएगी तो जो हमारी जनसांख्यिकी का हम लाभांश देख रहे हैं वह कहीं जनसंख्या बम के रूप में न सामने आए कि हमारे पास बेरोजगारों की संख्या बहुत ज़्यादा हो, खासतौर से युवा बेरोजगारों की। तो ऐसे में हमें शिक्षा और कौशल विकास पर भी ध्यान देना होगा, इसी ओर ये इशारा कर रहे हैं। इसके अलावा ऊर्जा और कमोडिटी की कीमतों में अगर भारी वृद्धि होती है तो इसका भी नुकसान हमें झेलना पड़ेगा, क्योंकि ऊर्जा के लिए, ऊर्जा की आवश्यकताओं के लिए हम जीवाश्म ईंधन पर बहुत ज़्यादा निर्भर हैं, जिसके लिए हमें करोड़ों डॉलर देने पड़ते हैं, बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ता है। ठीक, तो अगर इसमें वृद्धि होगी तो भी समस्या आएगी। अब निष्कर्ष क्या कहता है, क्योंकि कोई भी अनुमानित लाभ भारत को खुद से ही नहीं मिल जाएगा, हमें प्रयास करने होंगे और इन अनुमानों को ध्यान में रखते हुए हमें और ज़्यादा बेहतर तरीके से कार्य करना होगा। इसके अलावा वैश्विक जो कारक है उनके मुताबिक हमें घरेलू स्तर पर नीतियां बनानी है ताकि निवेशक और ज़्यादा आकर्षित हों, जो अनुमान है उसका हम लाभ ले पाएं। इसी तरह National Bureau of Economic Research का डेटा बताता है, जो कि अमेरिका के लिए प्रमुख रूप से रिसर्च करता है। इनका एक शोध पत्र आया है वैश्विक आर्थिक शक्ति का भविष्य, जहां पर इन्होंने चीन और भारत के लिए कुछ विकास के अनुमान लगाए हैं। जैसे ये बताते हैं कि चीन और भारत 2100 तक इनकी विश्व GDP में जो हिस्सेदारी होगी लगभग 27 फीसद चीन की और सोलह दशमलव दो फीसद भारत की होगी और ये दुनिया की टॉप टू Economy में आ जाएंगे। ठीक, अगर अमेरिका को देखेंगे, अमेरिका और पश्चिमी यूरोप, तो इनकी हिस्सेदारी में कमी आने लगेगी और ये क्रमशः अमेरिका की बारह दशमलव तीन फीसद और जो पश्चिमी यूरोप है, यूरोप, यूरोपियन देश है, चाहे वो जर्मनी हो, फ्रांस हो, इन सभी को मिलाकर के लगभग ग्यारह दशमलव नौ फीसदी के आसपास ये आ जाएंगे। लेकिन फिर वही बात कि ये सभी चूंकि अनुमान है, हमने जिन जोखिमों पर चर्चा की वो भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है उन अनुमानों से कहीं ज़्यादा, क्योंकि अनुमान हमें एक सकारात्मक रुख प्रदान करते हैं कि हम इस ओर देख रहे हैं कि लोग भारत में निवेश करना चाहते हैं, लेकिन हमें उन जोखिमों को कम करना होगा, उन पर विशेष रूप से ध्यान देना होगा ताकि जो अनुमान है वो सही साबित हो और भारत में निवेश आए और भारत ग्रोथ कर सके। ठीक है, चलिए अब लेते हैं आज का सवाल। प्रश्न है, कई वैश्विक संस्थाओं का अनुमान है कि भारत की अर्थव्यवस्था आने वाले दशक में विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकती है। कथन के आलोक में उन कारकों का विश्लेषण कीजिए जो इन संस्थाओं द्वारा अनुमानित हैं या जो अनुमान इन्होंने लगाया है। तो 250 शब्दों में इस प्रश्न को लिखने का आप अभ्यास कर सकते हैं। क्योंकि जीएस पेपर थ्री के अंतर्गत आर्थिक विकास वाले सेक्शन से जोड़ना इस प्रश्न के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। ऐसे में आपको इसकी तैयारी जरूर से करनी चाहिए। उम्मीद है आज के सेशन में आपने कुछ सीखा होगा। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।